Hello friends, jaihind, welcome to my study channel A1 CLASSES। दोस्तों ये हमारा part 8 है। अगर दोस्तों आपने हमारे part 7 तक के वीडियोज नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से वॉच कर लिए जाके। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है 351 नंबर का, द्वारकाधीश का प्रसिद्ध मंदिर उत्तर प्रदेश के किस नगर में है? दोस्तों ये उत्तर प्रदेश के किस नगर में? तो मथुरा में है। कहाँ पर है? मथुरा, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध जेके मंदिर उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो दोस्तों हमारा प्रसिद्ध जेके मंदिर उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो ये दोस्तों आपका कानपुर में। जेके टेम्पल आपने सुना भी होगा, जेके टेम्पल कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में दोस्तों? तो ये आपका कहाँ पर है? कानपुर में है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध राधा स्वामी, उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध राधा स्वामी मंदिर किस नगर में स्थित है? तो ये दोस्तों आपका कहाँ स्थित है? आगरा में, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध अलोपी देवी का मंदिर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों प्रसिद्ध अलोपी देवी का मंदिर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका दोस्तों प्रयागराज जिले में। कहाँ पर है? तो ये प्रयागराज जिले में, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारत माता का मंदिर बना हुआ है? तो ये दोस्तों कहाँ पर बना हुआ है? तो ये दोस्तों वाराणसी में बना हुआ है, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध चंद्रिका देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो दोस्तों प्रसिद्ध चंद्रिका देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में है दोस्तों? तो ये आपका लखनऊ में, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अवंतिका देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो दोस्तों ये कहाँ पर है आपका? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बुलंदशहर, यानी कि ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अवंतिका देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो ये दोस्तों आपका बुलंदशहर में है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध सरस्वती देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो दोस्तों प्रसिद्ध सरस्वती देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो ये दोस्तों आपका कहाँ पर है? मेरठ में। कहाँ पर है? मेरठ, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस नगर में मुगल शासक अकबर की राजपूत रानी मरियम की दरगाह स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आगरा, यानी कि ऑप्शन बी आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगरा के, आगरा के किले में मुगल शासक शाहजहां द्वारा निर्मित मस्जिद किस नाम से जानी जाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मोती मस्जिद। क्या हो जाएगा? मोती मस्जिद, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो ये दोस्तों फतेहपुर सीकरी में स्थित है, यानी कि ऑप्शन डी सी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जौनपुर में स्थित झांझरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों झांझरी मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो इब्राहिम सरकी ने करवाया था, यानी कि ऑप्शन बी राइट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाले मियाँ की दरगाह, बाले मियाँ की दरगाह उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो दोस्तों बाले मियाँ की दरगाह उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरठ, ऑप्शन सी।
नेक्स्ट, सूफी संत शाह, सूफी संत शाह अलाउद्दीन साबिर की दरगाह उत्तर प्रदेश में किस, उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है या किस जगह पर है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कलियर में है। कहाँ पर है भाई? कलियर में, यानी कि ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूफी संत सैयद अब्दुल रज्जाक की दरगाह प्रदेश में किस स्थान पर है? तो दोस्तों प्रदेश में किस स्थान पर है? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बांसा। बांसा कहाँ पर है दोस्तों? तो ये बाराबंकी। ठीक है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, संत हजरत सुल्तानुल आरफीन की दरगाह उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर है? तो ये कहाँ पर है दोस्तों? तो बदायूं में। कहाँ पर है? बदायूं में, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, फकीर सैयद सालार मसूद गाजी की दरगाह उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बहराइच। क्या हो जाएगा? बहराइच, यानी कि ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर, उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मज़ार स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा देवा, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संत सैयद, संत सैयद महमूद शाह असफर जहांगीर की दरगाह उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा किछौछा, यानी अंबेडकर नगर, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, मुगल शासक अकबर द्वारा, मुगल शासक अकबर द्वारा निर्मित अनेक छतरियों वाली प्रसिद्ध जामा मस्जिद उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो फतेहपुर सीकरी, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, औरंगजेब के गवर्नर, औरंगजेब के गवर्नर बहराम खां द्वारा बनाई गई चुनार मस्जिद उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा मिर्जापुर, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सरकी सुल्तानों द्वारा जौनपुर में स्थित सर्वश्रेष्ठ मस्जिद कौन सी है? तो सरकी सुल्तानों द्वारा जौनपुर में निर्मित सर्वश्रेष्ठ मस्जिद कौन सी है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, कौन सी मस्जिद है भाई? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा अटाला मस्जिद। कौन सी है? अटाला मस्जिद, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से किसने सितार का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों सितार का आविष्कार इनमें से किसने किया था? तो ये अमीर खुसरो ने, यानी कि ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में जौनपुर जिले की कहार जाति द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो ये दोस्तों है आपका चौरसिया नृत्य। कौन सा है? चौरसिया नृत्य। ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में आदिवासियों द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? तो दोस्तों आदिवासियों द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? तो कर्मा नृत्य किया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों, कौन सा नृत्य किया जाता है? तो कर्मा नृत्य किया जाता है, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा गलत है दोस्तों? तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा गलत है दोस्तों। तो हमारा जोड़ा गलत है गोरखपुर छोलिया, ठीक है, ये हमारा दोस्तों गोला जो जोड़ा है गलत है। और बाकी के हमारे जितने भी जोड़े हैं दोस्तों, कर्मा मिर्जापुर में होता है, सीला मिर्जापुर में होता है, राय तो बुंदेलखंड में, गोरखपुर में छोलिया नहीं होता है, इस वजह से हमारा ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। यही दोस्तों इसमें से गलत था आपका। बुंदेलखंड के कुम्हारों में प्रचलित नृत्य जिसमें स्त्री पात्रों की भूमिका भी पुरुष करते हैं, वह कौन सा है? तो दोस्तों दोस्तों ऐसा करते हैं कौन से? धुरिया समाज के लोग, यानी कि ऑप्शन बी। जो क्या करते हैं दोस्तों, इस जो पुरुष होते हैं वो भी स्त्री का पात्र निभाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश का कौन सा नृत्य है जिसमें नर्तक कुश्ती लड़ने, कबड्डी खेलने और चिड़िया चिड़ियों जैसी चेष्टाएं करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नटवरी, यानी कि ऑप्शन डी नटवरी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में अवधी और भोजपुरी बोले जाने भोजपुरी भाषा वाले क्षेत्रों में से कौन सा लोकगीत गाया जाता है? तो कौन सा लोकगीत गाया जाता है? ऑप्शन है आपके पास लांगुरिया, नेक्स्ट है बिरहा, रसिया, आला। बताइए कौन सा गाया जाता है दोस्तों? तो इसके हिसाब से आपका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? बिरहा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में बुंदेलखंड क्षेत्र में वीर रस वीर रस से भरपूर प्रसिद्ध गायन शैली कौन सी है? तो ये दोस्तों आपकी आला, ऑप्शन डी। कौन सी है? आला। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन किस पद्धति द्वारा होता है? तो ये किस पद्धति द्वारा होता है? तो ये एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश से लोकसभा हेतु उत्तर प्रदेश से लोकसभा हेतु निर्वाचित संसद सदस्यों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों इसकी संख्या कितनी है आपकी? तो ये आपकी अस्सी है। कितनी है दोस्तों? एट्टी, यानी कि ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश विधानसभा के निर्वाचन हेतु किसी प्रत्याशी की उत्तर प्रदेश के निर्वाचन के हेतु किसी प्रत्याशी की आयु कितनी होनी चाहिए? तो आयु कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष। कितनी होनी चाहिए भाई? ट्वेंटी फाइव ईयर, यानी कि पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश विधान परिषद के कितने सदस्यों को राज्यपाल मनोनीत करता है? तो कितने सदस्यों को राज्यपाल मनोनीत करता है? तो दो सदस्यों को, यानी कि ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश विधान परिषद के कितने सदस्यों कितने स्नात सदस्य स्नातकों तथा शिक्षकों द्वारा चुने जाते हैं? तो दोस्तों इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा अठारह, अठारह सदस्य चुने जाते हैं। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश विधान परिषद के कितने सदस्य प्रति दो वर्ष के पश्चात अपना स्थान रिक्त कर देते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा वन अपॉन थ्री, यानी कि वन थर्ड, ठीक है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में प्रथम बार लोकायुक्त पद की व्यवस्था कब की गई? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, उन्नीस सौ पचहत्तर के लोकायुक्त अधिनियम के अंतर्गत, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के प्रथम उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकापाल की लोकापाल श्री विशंबर दयाल को इस पद पर कब नियुक्त किया गया था? तो इस पद पर कब इनको नियुक्त किया गया था दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका चौदह सितंबर नाइनटीन सेवेंटी सेवन।
चौदह सितंबर उन्नीस सौ सतहत्तर, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, कौन सा ऑप्शन बी भैया? आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश विधान परिषद विधानमंडल का कौन सा सदन कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका उच्च सदन। ठीक है, ऑप्शन सी आपका हो जाएगा राइट। ठीक है, अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में नगर पालिका के गठन हेतु तो नगर की नगर की जनसंख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों नगर की जनसंख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो इसका आपका राइट आंसर है बीस हज़ार। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। बीस हज़ार से दोस्तों अगर कम है तो वहाँ पर दोस्तों जो हमारी नगर पालिका है वो नहीं होगी। ठीक है, अगर बीस हज़ार से ज़्यादा है तो वहाँ पर नगर पालिका होगी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में से निम्नलिखित में से किन नगरों में महापालिका नहीं है? तो दोस्तों कहाँ पर महापालिका नहीं है? आपके पास ऑप्शन दे रखा है कानपुर, लखनऊ, जौनपुर, सहारनपुर, इलाहाबाद, मेरठ, आगरा, वाराणसी। तो बताइए दोस्तों इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपके पास फाइव सेकेंड का समय है, आप हमें इसका आंसर कमेंट भी कर सकते हैं। तो जल्दी से बताइए भैया, आपके पास फाइव सेकेंड का टाइम है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाता है यहाँ पर जौनपुर व सहारनपुर में दोस्तों आपकी क्या है, महापालिका नहीं है। ठीक है, बाकी इन जगहों में है। उत्तर प्रदेश ग्रामीण क्षेत्रों में शासन प्रबंधन व विकास हेतु किस संस्था का गठन किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा जिला परिषद। किसका गठन किया गया है? तो जिला परिषद, option B right. Next, Uttar Pradesh राज्यपाल सामान्यतः कितने वर्षों का होता है? यानी कि उत्तर प्रदेश राज्यकाल का जो कार्यकाल होता है दोस्तों वो कितने वर्षों का होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फाइव ईयर्स, यानी पाँच साल के लिए। ठीक है, पाँच साल के लिए होता है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश राज्यपाल पद के लिए कम से कम आयु कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा लगभग पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए? लगभग पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, यानी कि यहाँ पर आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो ये राज्यपाल करता है, ऑप्शन डी। कौन करता है? राज्यपाल करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल को निम्नलिखित में से कौन कौन से अधिकार प्राप्त हैं? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के राज्यपाल को इनमें से कौन कौन से अधिकार प्राप्त हैं? तो दोस्तों इनको सभी अधिकार प्राप्त हैं। ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा, इनको सभी अधिकार प्राप्त हैं। विधानमंडल को आमंत्रित करने, विसर्जित व स्थगित करने का भी अधिकार है, विधानसभा को भंग करने का अधिकार है, अध्यादेश जारी करने का, यानी कि कोई भी कानून बनाकर उसको पास करने का भी इनके पास क्या अधिकार है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के कुछ विषयों पर अध्यादेश जारी करने के लिए राज्यपाल को किसकी स्वीकृति लेने की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों इस किसकी आवश्यकता होती है? तो दोस्तों ये होती है राज्यपाल को किसकी? राष्ट्रपति की, यानी कि ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। राष्ट्रपति की सिग्नेचर के बाद ही दोस्तों ये अध्यादेश पूरे राज्य में क्या होगा? लागू होगा। नेक्स्ट है, विधानसभा में धन विधेयक किसकी सिफारिश के बिना प्रस्तुत नहीं किया जाता है? ठीक है, तो ये दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा राज्यपाल। बिना राज्यपाल की अनुमति के बिना दोस्तों धन विधेयक प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति किसके परामर्श से करता है? तो ये दोस्तों किसके परामर्श से करता है? तो ये राज्यपाल के परामर्श से करता है। ऑप्शन भी राइट हो जाएगा इसका भी। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति किसके परामर्श से राष्ट्रपति शासन लागू करता है? तो किसके परामर्श से राष्ट्रपति शासन लागू करता है? तो वो दोस्तों है आपका राज्यपाल, यानी कि गवर्नर। स्टेट का जो गवर्नर होगा उसी से बात करेगा, उसके बाद वहाँ की स्थिति को पूरा जानेगा, फिर वहाँ पर जो भी शासन लगाना होगा राष्ट्रपति शासन वो वहाँ पर लगाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन का नॉलेज हो सके। तो दोस्तों मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like, comment, subscribe and share जरूर करें। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए jaihind.